हेलो साथियों, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। आज का जो वीडियो होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाला है। आपके पास जो समय बचे हैं उस समय बचे हुए समय में कैसे पास करें, क्योंकि आपके पास बहुत कम समय बचे हुए हैं, ठीक ना। और उस समय में कैसे पास करें इसका तरीका मैं बताऊंगा, और कौन सा बेस्ट बुक होगा और क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। तो पास करने के लिए अगर पढ़ना है तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। जैसा कि जानते हैं कि साथियों, एक नज़र देख लेते हैं कि आपके परीक्षाओं में जो हिंदी का पंद्रह नंबर, इंग्लिश का पंद्रह नंबर, उसके बाद जीके जीएस चालीस नंबर, टीचिंग एप्टीट्यूड पच्चीस नंबर, और उसके बाद ये जो आपका रीजनिंग है पच्चीस नंबर, इसके साथ साथ आपका विद्यालयों में शिक्षण तथा ज्ञान का परिवेश जो है वो आपका पच्चीस नंबर, ठीक ना। तो ये टोटल 120 प्रश्न आपको परीक्षा में बहुत सारे स्टूडेंट क्या कर रहे हैं, अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, ठीक ना। तो आप क्या कर सकते हैं, आपके पास जो समय बचे हुए हैं तो क्या कर सकते हैं, जैसे जहाँ से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को उठाना है। अगर हिंदी में जैसे एक बात बताता हूँ कि मैंने एक डाटा तैयार किया हूँ कि हिंदी में कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछते हैं, ठीक। हिंदी में ये लोग वर्ण से प्रश्न पूछते हैं, मुहावरा से प्रश्न पूछते हैं, संधि, क्रिया, विलोम शब्द, स्त्रीलिंग, इसके साथ साथ पुल्लिंग से भी, ठीक ना। इसके साथ साथ ये आपका हिंदी का हुआ। इसके साथ साथ मैं आपको बताता हूँ कि वे लोग हिंदी में उपसर्ग, प्रत्यय, तत्सम, तद्भव, संज्ञा, पर्यायवाची, वादी और प्रतिवादी, उसके बाद जैसे रचयिता से रश्मिरथी किसने लिखा था, इन सभी बातों आपका हिंदी का हो गया, ठीक। तो आपका कितने नंबर हो गया, पंद्रह नंबर। अगर आप चाहते हैं कि पंद्रह नंबर कैसे तैयारी करें तो कोई बुक आप मेरे ख्याल से मत खरीदिए, ठीक ना। क्या कीजिए, अगर आपके पास कोई ग्रामर का बुक होगा उसे फॉलो कीजिए, ठीक। और देख लीजिए कि उपसर्ग और प्रत्यय को क्या करना है, उसकी कॉन्सेप्ट को सिर्फ क्लियर करना है, ठीक। कहीं से भी आप क्लियर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पूछता है उपसर्ग और प्रत्यय से, तत्सम और तद्भव से, तो एक एक नंबर का आपका जो है इम्पोर्टेंट होता है, बहुत ही मायने रखता है, क्योंकि आपका एक एक नंबर बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, ठीक। जैसे फिर आप मैं बताता हूँ, इंग्लिश की बात करता हूँ तो इंग्लिश में एंटोनिम, सिनोनिम्स, पैसेज, ठीक, फिल इन द ब्लैंक्स और एक्स्ट्रा सम कुछ अलग हैं। तो फिर देख सकते हैं कि आपका जो सामान्य अध्ययन है उसमें मंत्रिमंडल है, उसके बाद जीएसटी हुआ, ओलंपिक हुआ, खेल हुआ, नोबेल गैस हुआ, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको क्या करेंगे परीक्षा में देखने को मिलेगा। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं या तैयारी कर रहे हैं, अभी भी अगर आप कहीं से कोर्स नहीं लिए हैं, अगर चाहते हैं कि कुछ तैयारी करें तो Teaching Oriented App Download कर लीजिए, ठीक ना। अब मत सोचिए, अब सबसे पहले पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि आपके पास बहुत कम समय बचे हैं और इस बचे हुए समय में कैसे पास करना है, ठीक, याद रख लीजिए कि अगर चाहते हैं कि मुझे कोई बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है, अगर चाहते हैं कि एक जगह मुझे कोई बुक, अगर आप Teaching Oriented ऐप को डाउनलोड करते हैं तो वहाँ अभी कोर्स चल रहे हैं, उसका ऑफर प्राइस जो है वह थ्री फोर नाइन है। क्या है? थ्री फोर नाइन है। और यह ऑफर प्राइस है, उसमें क्या क्या मिलने वाला है, इसमें आपको फुल वीडियो कोर्स, एक भी किताब खरीदने की जरूरत नहीं है, हिंदी, इंग्लिश, आपका रीजनिंग, कोई भी बुक खरीदने की नहीं है, फुल प्रैक्टिस होगी। अच्छा ये बताइए कि फिर आपने पढ़ा, फिर प्रैक्टिस कैसे करेंगे? तो Teaching Oriented इसी में आपको थ्री फोर नाइन का जो पेमेंट करेंगे, अभी जो ऑफर प्राइस चल रहे हैं उसमें आपको प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक ना। तो आप इसे अगर आप चाहते हैं कि पास हो तो पास कराने की गारंटी मैं लेता हूं, क्योंकि 2021 में बहुत सारे स्टूडेंटों का यहां से क्या हुआ है, सिलेक्शन हुआ है। तो प्लीज़ आज ये ऑफर है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद भी है कि आप इसे ज़रूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि यहाँ जो इंटीग्रेटेड बीएड की जो टीम सब है, इतने लोग जो आपको अलग अलग जो ढंग से पढ़ाते हैं, इतनी अच्छी टीम बनी हुई है। और यह यहाँ Teaching Oriented पे सिर्फ एक ही कोर्स चलती है, वो है Bihar Integrated BEd को लेकर, ठीक। ऐसा नहीं है कि एक टीचर बहुत सारे कोर्स चला रहे हैं, यहाँ सिर्फ Bihar Integrated BEd की तैयारी हो रही है। तो थ्री फोर नाइन सोचिए मत, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप इसे जाइए और ज्वाइन कीजिए, जहां आपको एक भी बुक, एक बुक की कीमत साढ़े तीन सौ रुपया होती है, एक बुक की कीमत साढ़े तीन सौ, तीन सौ पचास रुपया होती है, लेकिन आपको क्या मिलेगा, प्रत्येक जो है सब्जेक्ट का वीडियो मिलेगा, साथ साथ आपको प्रैक्टिस के लिए, ऑनलाइन प्रैक्टिस के लिए मिलेंगे, एक बेहतरीन आपको गाइडेंस भी मिलेगी। आप हम लोग से बात कर सकते हैं, टीम से बात कर सकते हैं, कैसे तैयारी करेंगे ये कर सकते हैं। तो सोचिए मत, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है और जाइए अभी ज्वाइन कीजिए, बेहतरीन कोर्स है आपके लिए, ठीक ना।